असलाम लेकूँ मैं हूँ डॉक्टर नादिश रफान और आप देख रहे हैं गून चैनल 6 पर मेरे साथ आज मौझूद हैं किंग एडवर्ड मेडिकल इनिवरस्टी की डीन ऑफ पब्लिक हेल्थ और प्रेवेंटिव मेडिसिन डॉक्टर साहर आफजल असलाम लेकूँ कैसी हैं एक खुबसूरत किताब लिखी गई है 158 एडवर्ड मेडिकल इनिवरस्टी की तारीख पर मबनी किताब है इस किताब की आप चीफ एड़िटर हैं ये किताब कैसे आपके जहन में आई कि ये क्यों होनी चाहिए और ये सब आइडिया किस तरह फॉर्मिलेट हुआ ये किताब जिसकी आप अभी बात कह रहे हैं 158 एड़िट एडवर्ड मेडिकल इनिवरस्टी किंग एडवर्ड मेडिकल इनिवरस्टी वो तालीमी इदारा है जिस ने ना स्रफ पाकिस्तान के बाहर भी बहुत से अच्छे डॉक्टर प्रोडियूस किये और पाकिस्तान की नेक नामी में पूर दुन्या में अजाफा किया इसका ख्याल असल में मुझे नहीं आया बलके हमाई वाइस चांसलर प्रोफेसर खालिब मसूद गॉंदल साहब के जहन में ये ख्याल आया और उन्होंने मुझे से ये ख्याल डिसकस किया और पूछा कि कितने अर्से में हम ये काम कम्पलीट कर सकते हैं मैंने उनसे पांच-छे महीने की टाइम फ्रेम डिसकस किया और ये बात की कि हम जितने भी आर्काइव्स हैं उसे देखेंगे और फिर 158 एट यर्स की मुस्तनद मालूमाद जमा करके इस किताब को तकमील के मराहिल से गुजारेंगे जब मैं मुख्टिफ लोगों से मिली, मुख्टिफ राने प्रोफेसर से मिली तो उनका ओवर्वेल्मिंग रिस्पॉस था वो इसकदर खुश हुए कि उन्हों ने लाकर अपनी पुरानी चीज़े मेरे से शियर की उसके अंदर प्रोफेसर फरुख जो के प्रोफेसर आफ जूरालजी और प्रोफेसर बशीर जो के हमाई प्रोफेसर आफ निरो सरजरी थे उनके घरवालों ने लाकर मुझे वो बे इंतहा कीमती तसावीर, डॉक्यूमेंट्स और यादाश्तें दी जिससे मैंने ये किताब मुकमल दी ये जो किताब है ये बहुत ही खुबसूरत तरीके से आप लोग ने लिखी है और इस जो किताब पे हिस्ट्री आप थोड़सी ब्रीफ सी दें किब से ये यूनिवर्सटी किस तरह पहले क्या था और किस दाप यूनिवर्सटी को असको बनाए गया और अब तक का सफर कमी को पूरा किया जाय और इसकी पहली केंपॉस जो है वो गौर्मेंट कॉलेज यूनिवस्टी में अभी भी वे इमारत मौजूद इजहां से इसका अगास हुआ हमने उस अमारत की तसावीर हासिल की और वो पहली डिग्री को से इश्यू हुई हमने उसकी भी तस्वीर हासिल की और फिर 1860 के बाल लोहॉर मेडिकल स्कूल को लोहॉर मेडिकल कालेज बनाया गया फिर ये कॉलेज किंग ऐड़िकल कॉलेज का नाम इसको मिला 2005-2005 में एक King Edward Medical University बना और इसमें रिसर्च और एडुकेशन पर बेंतहा तबज़ो दी गई एक युनिवरस्टी के अंडर जो जो काम आते हैं उसके रिसर्च हो गया स्टूडेंट के अंडर के बिल्डी जाना डिफरेंट शोबो को अंदर डालना तो अभी तक इस युनिवरस्टी में King Edward Medical University के हमारे वाइस चांसलर परफेसर खालेद मसूद गोंदल साब ने बेश बहा खितमात इंजाम दी है और उन सब के इन सब की वज़ा से आज उस युनिवरस्टी का नाम हम सब के जेरे जुबान आम है पहले एक वक्त था ही युनिवरस्टी को जादा नहीं जाना जाता था लेकिन अब Medical University में मार्शाललाख टॉप वे गववन्मेंट इन्वरस्टी में इसका नाम आ रहा है क्या चेंजिस आएं हैं क्या आप लोग सामने लेकर आएं क्या क्या खितमात आई हैं आपने बिल्कुल थी कहा कि आप जबान जदे आम है, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवस्टी को वहां का इफारिगल तहसील तालिब इलम, जिसके अंदर जनून की हद तक अपनी मादरे इलमी के लिए महबत हो, वो ही ये तमाम काम कर सकता था, जो कि उन्होंने करके दिख है, मसाल के तौर पर, मैं सिर्फ चंद एक आपके सामने पेश करूंगी जिसे आपको अंदाजा होगा, हमारे केडामिक प्रोग्राम्स, पी-एच, एम-फिल, एम-डी प्रोग्राम्स के लिए, पी-एम-डी से को मदू किया, उन्होंने आके विजिट की और इनको फैलोशिप्स शुरू की, वो तमाम चीजें जिनमें फैलोशिप्स पहले मौजूद नहीं थी, हमारे हाँ गुर्दों का मसला बहुत आम है, लेकि बच्चों के गुर्दों के अंदर फैलोशिप्स शुरू कराना, जोडों के मर्स के लिए, रिमॉर्टालोजी में फिर इसके लावा हमारा एक डिपार्टमेंट ऑफ और एक जो के पहले मौजूद नहीं था, उसे रिसर्च डारेक्टर के अंदर उसका इजरा किया ताकि और एक अपनी इंडस्ट्रियर लिंकेजिस को मजबूत बनाए और यहां पर जादा रिसर्च हो सके, क्योंकि युन जिसकी हम इस दफ़ा पच्छिस साल पूरे होने पर सिल्वर जूबली मना रहे हैं, उन्होंने इसके लिए बेनतहा काम किया, इडिटोरियल बोर्ड में उन्होंने बहुत से एडिटर्स को इन्वाइट किया, जिसमें से मुझे बहुत खुशी के साथ यह बता रही हूं, क जिसमेटर कामरान वो हमारे इडिटोरियल बोर्ड में शामिल हैं, इसके लावा प्रोफेसर जॉन स्मेथ, प्रोफेसर जॉन चेंबर्स, प्रोफेसर जीन ब्लेयर, प्रोफेसर एरा टेकियान, और बहुत बड़े बड़े नाम इस वकत हमारे साथ इसमें शामिल हैं, जिस सब्सक्राइं को मजीद बेहतर बना सकते हैं सिर्फ इस कलील मुद्द में प्रोफेसर खाल मसूद गोंदल ने पचास से जादा डालेगेट्स को इंवाइट किया जिन आकर किंग एड़ुड मेडिकल यूनिवरस्टी को विजिट किया और उन्हों ने कहा कि हम इसकदर कि हम चाहते हैं किंग एड़ुड मेडिकल यूनिवरस्टी कॉमन वेल्थ यूनिवरस्टी के प्लेटफॉर्म को जॉइन करें फिर हमारे साथ मजीद रिसर्च में स्टूड इक्सचेंज में काम करें चाइना यूनिवरस्टी का डेलिगेट आया और उनने किंग एड़ु अच्छ इड़ुड मेडिकल यूनिवरस्टी को सिस्टर यूनिवरस्टी का डर्जा दिया बिटिश उनिवरस्टी के पांच वाइस चांसलर्स मुखनिव उनिवरस्टी के वो आये और उसके डेलिगेशन के हैड ने कहा कि इट इस सो इंप्रेसिव मैंने जिसा किंग एड इस बीडार इस बीड़ ने लेडिगेशन उनिवरस्टी इन एन इस।ूट्टी के वर एग एड लोग टीच वहाइस बीडिव टूुच्छ अनन की गयी ऑर उसमें पॉल बैरक हमारे साथ शामिल हूए और यूस से पॉल बैरक जिब पाकिस्तान आए और उनने किंगेशन तो उसके बाद उनका रिस्पॉंस जो था वो देखने से तालुक रखता था No doubt एक अच्छी लीडर्शिप होना बहुत ज़रूरी है अच्छी लीडर्शिप और डेडिकेटिड जो के हमारे वाइस च्रांसलर परफेसर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदो साब जैसी है मज़ीद भी बताऊंगी और फिर हमारे इंफरास्ट्रॉक्टर में बड़ी तबदीलिया हुई किंग एडवर्ट मेडिकल यूनिवस्ट्री में बच्चीयां हॉस्टिल की वज़ए से बहुत परिशान थी और शायद आपको हैरत हो कि बच्चीयों को रेंटिड हाउसेज में रखा जा रहा था वहांपर उनकी सेक्योर्टी के इशूस थे आने जाने के टांस्पोर्ट के इशूस थे आपको देख सकते हैं कि कराय के ओपर बच्चीयों को रखना वो बच्चीयों जो के अपने मेडिकल प्रोफेशन में आगे जाना चाहती हैं पढ़ना चाहती हैं उनके माबाब भी किती बेसुकूनी में साथ पीछे रहना ये बहुत अच्छा स्टेप है उनके लिए होस्तिल्स करना चीज सी का हॉस्टल अभी इफ्टता के करीब है पंजाब गॉर्मेंट से फंड्स लेके उनने हॉस्टल कंप्लीट कराया यूनिवर्स्टी के अंदर मकबूल ब्लॉक के लिए एलो मनाय से 63 करोड रुपेया लेकर एक खुबसूरत अमारत बनने जा रही है जहां पर लेक्चर थेटर्स होंगे स्टूडन के एजुकेशन रिवार्मेंट होगा तो बेतरीन तौर पर अपने स्टूडिस को कंप्लीट कर सकेंगे फिर इंफरास्ट्रक्चर के अंदर स्ट्रेंट्टिंग के अमारत कंप्लीट हुए जिसमें लाइबरेरी मौजूद ह एक लाइबरेरी निए चार चार लाइबरेरियां है फेकलिटी की लाइबरेरी है स्टूडन लाइबरेरी है रीडिंग रूम्स हैं जहां पर बैठके स्टूडन्स अपना मुतालिया कर सकते हैं अपने इम्तिहानों के लिए पढ़ सकते हैं जबर्दस यह सारी जो आपने म ये ओल्ल कामपस है इसके लब हमारा नियू कामपस है जो के मुरीद के में मौजूद है और वहां पर एक खुबसूरत कामपस बनने जा रहा है और उस कामपस के लिए दो सो चालिस एकर जमीन मौजूद है इट इस एक्जेकली टू थर्टी नाइन और एकर और उसके अंदर सेंटर अफ एक्सिलन्स होंगे बेतरी इन अमारत होगी वहां पर शजरकारी मोहिम हुई है और प्राइम मिनिस्टर की क्लीन और ग्रीन पाकिस्तान की मोहिम के लिए हम आजा सादिक हुसेद इसकदर बुढ़ापे के बावजूद वहां पर आए उन्होंने पौदा लगाया हम सब के दिनम्यान घुल मिल गए उन्होंने हमारे साथ अपनी यादे शियर की वहां पर प्रोफेसर नसीर महमूद अख्टर प्रोफेसर महमूद अली मलिक प्रोफे सब्सक्राइब के नाम से मिलेगा इसे ना सिर्फ ये के डॉक्तर बनेंगे बलके वहां के इलाके के लोगों को सेहत की सहुलियात मिलेंगी हॉस्पिटल मिलेगा I'm just speechless. I was asked by Professor Gandal to come and see this new project of the KEMU and it's an amazing ride from Lahore to here. It was wonderful to see all these small towns and the people and these grounds are green wonderful. I hear from what I hear is 230 acres of land. This is going to be an absolute marvel and hopefully it will add to the education and to all the good things that people of Lahore deserve. This is very important and this is a way of thinking and this is a multi-dimensional thought. Hostels, academic, research, you have made the old campus and new buildings. That is totally out of the world. I've seen the changes in a few years, especially Professor Gandal's time, very impressive. My hope is that other medical universities and medical colleges make role models this role models. I am sure that King Edward Medical University is the top university of Pakistan and the whole universities will follow them. And in Pakistan, it will be the best of the education and medical education in this kind of work. So, the new Pakistan is not far away. Thank you very much. Thank you very much.